मैंने यहाँ पे चिकन सॉसेजेस के पीसेस लिए हैं, तो इसको अब हम स्मॉल पीसेस में कट कर लेंगे। जैसे कि छोटे छोटे कॉइन्स होते हैं, तो वैसे ही हम इनको कट कर लेंगे सारे पीसेस को। पीसेस का साइज़ आप अपने अकॉर्डिंगली रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे छोटे छोटे पीसेस रखे हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने सारे पीसेस कट करके रख लिए हैं। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे लिया है एक शिमला मिर्च, जिसको कि मैंने स्मॉल पीसेस में कट करके रख लिया है। आप चाहें तो बड़े पीस भी रख सकते हैं। और प्याज भी मैंने ऐसे ही कट करके रख लिया है। तो चलिए अब चलते हैं हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। गैस पे मैंने एक पैन रख दिया है, उसमें मैंने हाफ टेबल स्पून के करीब ऑयल डाला है। और जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, जो हमने चिकन सॉसेज के पीस कट करके रखे हैं वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें अब हम ऐड करेंगे Salt, जो कि मैंने यूज़ किया है। हाफ़ टी स्पून के करीब Salt ऐड किया है मैंने इसमें। साथ ही साथ मैंने हाफ़ टी स्पून के करीब Red Chilli Powder यूज़ किया है और हाफ़ टी स्पून के करीब मैंने Coriander Powder यूज़ किया है। Coriander Powder ऑप्शनल है, आप चाहें डाल सकते हैं, चाहे तो आप नहीं डाल सकते हैं। तो इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये सब आपने मीडियम फ्लेम पे करना है, नहीं तो आपके सॉसेजेस जल भी सकते हैं। और इनको पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जो सॉसेजेस होते हैं वो बहुत जल्दी कुकड हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं इनका कलर भी काफ़ी चेंज हो गया है। तो अब हम एक पीस कट करके देख लेते हैं। ये देखिए बहुत इजीली कट हो रहा है। इसका मतलब जो हमारे चिकन सॉसेज हैं वो बन के बिल्कुल रेडी हो गए हैं। तो अब हम इसको एक अलग सी प्लेट में निकाल लेते हैं। अब मैंने वही पैन यूज़ किया है, तो इसमें मैंने हाफ़ टेबल स्पून के करीब ऑयल और ऐड किया है। और जैसे हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, मैंने इसमें ऐड किया है कटी हुई प्याज और कटी हुई शिमला मिर्च। और ये भी आपने मीडियम फ्लेम पे करना है। इसको हमें हाफ कुक ही रखना है।
हमें पूरा नहीं पकाना है ये, क्योंकि जो इसका टेस्ट आएगा वो जो हाफ कच्चापन जो रहता है इसमें उसी का टेस्ट आता है। मैंने यहाँ पे नमक डाला है, आप अपने अकॉर्डिंगली नमक डालें क्योंकि हमने पहले सॉसेजेस में ऑलरेडी नमक ऐड किया हुआ है। और साथ ही साथ मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाली है, ये भी अपने आप अकॉर्डिंगली रख सकते हैं क्योंकि हमने पहले भी डाला हुआ है इसमें नमक और रेड चिली। तो अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लग रहा है कि आपकी शिमला मिर्च को पकने में थोड़ा टाइम लगेगा तो आप उसको थोड़ी देर के लिए आप कवर कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक से दो मिनट के लिए इसको कवर कर दिया है। एक से दो मिनट हो गए हैं, मैंने इसका कवर हटा दिया है। आपने बहुत देर इसको नहीं पकाना है क्योंकि ये फिर पानी छोड़ने लगेगा तो ये सौगी सौगी से हो जाएगा, तो फिर इसका टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी शिमला मिर्च और प्याज अच्छे से फ्राई हो चुका है, सौटे कर लिया है। तो इसमें जो हमने चिकन सॉसेजेस बना के रखे थे वो भी हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे लिया है हाफ Lemon, उसका रस निकाल के मैंने रखा हुआ था, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप जैसे कि देख सकते हैं इसको बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है। आप इसको कभी भी ट्राई कर सकते हैं, कभी भी आप बना सकते हैं। तो ये जो हमारी रेसिपी है ये बन के बिल्कुल रेडी है। तो अब इसको हम सर्व करते हैं। तो ये रेडी रेसिपी आप बिल्कुल सर्व कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलेंगे हम लोग एक जल्दी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching guys.